नमस्कार, मैं हूं Anurradha Prasad. गुजरात चुनाव में बीजेपी ने पिछले सभी रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए। बीजेपी को वहां के मुस्लिम समुदाय का भी जमकर वोट मिला। सूबे की दस मुस्लिम बहुल विधानसभा सीटों में से आठ पर कमल खिला। हिमाचल ने भी congress को जीत का सूरज दिखा दिया। दिल्ली नगर निगम के नतीजों ने आम आदमी पार्टी को डबल इंजन सरकार चलाने का मौका दे दिया। अब सवाल उठता है, इससे आगे क्या? एक बात तो तय है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार जो कमिटमेंट कर लेते हैं उसे पूरा बगैर किए उनको चैन नहीं आता, या कहें तो चैन की सांस कभी लेते ही नहीं। एक मिशन पूरा होने के साथ ही दूसरे मिशन में जुट जाते हैं। एक देश एक टैक्स के लिए जी एस टी कानून वजूद में आया। सुप्रीम कोर्ट के रास्ते अयोध्या में राम मंदिर का वादा पूरा हुआ। मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक से छुटकारा दिलाने के लिए संसद से कानून पास हुआ। एक झटके में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया, जिससे जम्मू कश्मीर में दो निशान, दो विधान और दो प्रधान की व्यवस्था खत्म हो गई। लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड पर अब तक बीजेपी का वादा पूरा नहीं हुआ है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या अब पीएम मोदी एक देश एक कानून के वायदे को पूरा करने के मिशन में जुट जाएंगे? क्या राज्यसभा में बीजेपी सांसद किरोड़ी लाल मीणा की ओर से पेश private member uniform civil code bill केंद्र सरकार का टेस्टिंग बलून था? एक देश एक कानून से किसे फायदा और किसे नुकसान होगा? एक देश एक कानून की राह में कौन कौन से कानून के स्पीड ब्रेकर्स खड़े हैं? आज़ादी के बाद से ही सरकारें यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने से क्यों बचती रही हैं? संविधान सभा ने इस मुद्दे को कैसे देखा? ऐसे सभी सुलगते सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे अपने खास कार्यक्रम एक देश एक कानून, जरूरत या सियासत में। नौ दिसंबर को राज्यसभा में बीजेपी सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने समान नागरिक संहिता लागू करने से जुड़ा प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया। उनके इस बिल को जिस तरह से सत्ता पक्ष का समर्थन मिला और विपक्षी नेताओं ने विरोध किया, उससे एक बात तो तय है कि भारत जैसे विविधता वाले विशालकाय देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड की राहों में बहुत कांटे हैं। संसद में समान नागरिक संहिता को लेकर बिल पहले से ही कई दफे लिस्ट हो चुके हैं, पर कभी पेश नहीं हो पाया। इस बिल के विरोध में दलील दी जा रही है कि इससे देश बंट जाएगा, देश की अनेकता में एकता वाला मर्म खत्म हो जाएगा। जबकि एक देश एक कानून की पैरवी करने वाले नेताओं की दलील है कि इससे देश में सही मायनों में समानता आएगी। शादी ब्याह से लेकर संपत्ति तक के एक जैसे कानून होंगे। कानून में स्पष्टता की वजह से देश की अदालतों में मुकदमों का बोझ कम होगा। ऐसे में यूनिफॉर्म सिविल कोड के रास्ते में लगे स्पीड ब्रेकर्स की पहचान करने से पहले ये समझते हैं कि आखिर इन दिनों इस मुद्दे पर सियासत गर्म क्यों है।
नौ दिसंबर दो हज़ार बाईस, राज्यसभा।
The Uniform Civil Code in India Bill two thousand twenty, Doctor Kirori Lal Meena to move for leave
I move to
to introduce the Uniform Civil Code in India Bill.
yes. I I move to introduce a bill to provide for the constitution of National Inspection and Investigation Committee for preparation of Un- Union Civil Code.
Kindly take your seat.
देश में जिस तरह का माहौल बनाया गया है, बना हुआ है, ऐसे वक्त में इस तरह का एक और बिल ला करके उस खाई को और बढ़ाने की कोशिश करना, ये कहीं से भी न तो प्रासंगिक है और न तो जरूरी है।
राज्यसभा में जैसे ही समान नागरिक संहिता विधेयक पेश हुआ, विपक्ष ने प्रचंड विरोध शुरू कर दिया। भले ही बीजेपी सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया, लेकिन जिस तरह से इस बिल को सत्ता पक्ष का समर्थन मिला, खुद बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डा और मोदी सरकार के तेज तर्रार मंत्री भी राज्यसभा में मौजूद रहे। वहीं विपक्ष ने अपने तेवरों से साफ कर दिया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड किसी कीमत पर मंजूर नहीं।
संविधान के आपने शुरू में सर कहा था कि अगर संविधान के अनुकूल कोई बात है तो उसको रखने से, इंट्रोड्यूस करने से कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन संविधान के अगर प्रतिकूल है तब तो उसे रोका ही जा सकता। आपको इसे अलाउ भी नहीं करना चाहिए थे और इनको विड्रॉ कर लेना चाहिए।
To cast aspersions on the government, to use the names of the very members of the Constituent Assembly to try and uh, criticize this bill at the introduction stage is uncalled for.
B J P के पुराने वादों में से सिर्फ यूनिफॉर्म सिविल कोड का वादा ही पूरा नहीं हुआ है। बीजेपी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और दूसरे हिंदुत्ववादी संगठन एक देश एक कानून की बात जोर शोर से उठाते रहे हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि किरोड़ी लाल मीणा का यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल इस मुद्दे पर विपक्ष की मोर्चेबंदी को जानने का एक तरीका है।
Preparation of Union Civil Code and its Implementation throughout the territory of India. जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहस हुई थी तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी ये चाहते थे कि समान नागरिक संहिता देश में लागू होनी चाहिए, लेकिन जो कुछ मुस्लिम सदस्य थे उन्होंने उसका विरोध किया तो वो अटकी रह गई। तो आर्टिकल चौवालीस में ये संविधान में डाला है कि आगे कॉमन सिविल कोड देश में लागू होना चाहिए।
भी हालात वैसे नहीं है। लोगों के बीच में बंटवारा है, समुदायों के बीच में बंटवारा है, अविश्वास है, उसकी बुनियाद पर आप ये नहीं ला सकते।
हमारे संविधान बनाने वालों ने उस वक्त पे बहुत सोच समझ के कुछ प्रावधान किए हैं, कुछ रिवाज है, कुछ मजहबी बात है। आप ये कैसे कर पाओगे?
बीजेपी रणनीतिकारों को एक बात अच्छी तरह समझ में आ चुकी होगी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना यानी विवाह, तलाक, बच्चा गोद लेना और संपत्ति के बंटवारे जैसे विषयों पर पूरे देश के लिए एक कानून बनाना और उसके लिए सबको तैयार करना माउंट एवरेस्ट चढ़ना जैसा है।
कोई भी कानून अगर समानता लाता है तो उस कानून का welcome होना चाहिए, बशर्ते कि जो लोग उससे गवर्न होते हैं या जिसके ऊपर में वो कानून अप्लाई किया जाता है उन्हें उस कानून पर भरोसा होना चाहिए कि ये कानून उनके लिए और उनकी बेहतरी के लिए है। यूनिफॉर्म सिविल कोड एक ज़रूरत है हमारे संविधान का, इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, इसमें दो राय नहीं हो सकती। लेकिन किस तरह का यूनिफॉर्म सिविल कोड होगा वो क्वेश्चन बनता है।
एक civil code, common civil code अगर हो तो बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा है और हर व्यक्ति के लिए एक आम सब पूरे हिंदुस्तान के लिए एक होगा और ये देश को बांधने का भी एक बड़ा अच्छा सूत्र होगा। लेकिन सवाल इस बात का है कि कैसे हो, इसके लिए ये नहीं है कि आप एक बिल बना दें या ड्राफ्ट बना दें, इसके लिए आपको ये यूनानिमिटी लाना पड़ेगी, इसको तरह तरह के वो संग्रह करना पड़ेंगे और अलग अलग प्रैक्टिसेस हैं उनके बारे में आपको बताना पड़ेगा और उनको प्रैक्टिसों को बताना पड़ेगा कि ये इस तरह की गलत है प्रैक्टिस या एक प्रैक्टिस इस तरह की है। और ये अगर आप चाहें कि एक पर्टिकुलर रिलीजन जो अपनाया जा रहा है उसके अनुसार हो तो ये तो बहुत ही गलत होगा।
समान नागरिक संहिता की वकालत करने वाले दलील देते हैं कि इससे धर्म के आधार पर बने कानून खत्म होंगे और भारतीयता का भाव मजबूत होगा। विवाह, तलाक, उत्तराधिकार, वसीयत, दान, संरक्षण, बंटवारा और गोद के लिए समान कानून होंगे। इससे सही मायनों में देश की धर्मनिरपेक्षता की भावना को मजबूती मिलेगी। समान नागरिक संहिता से पुराने कई कानून कूड़ेदान में चले जाएंगे। इससे अदालतों पर मुकदमों का बोझ कम होगा। दलील दी जाती है कि संविधान की मूल भावना समानता और धर्मनिरपेक्षता है, तो हिंदू के लिए हिंदू मैरिज एक्ट, मुस्लिमों के लिए मुस्लिम मैरिज एक्ट, पारसी के लिए पारसी मैरिज एक्ट, ईसाई के लिए ईसाई मैरिज एक्ट क्यों?
समान नागरिक संहिता को भारतीयता की सोच के खिलाफ बताने वालों का कहना है कि इससे देश की विविधता में एकता वाला धागा कमजोर होगा। लंबे समय से चली आ रही धार्मिक मान्यताओं और परंपराओं के आधार पर बने सिविल कोड के खत्म होने से लोगों की नाराजगी भी बढ़ने का अंदेशा जताया जा रहा है।